implantation bleeding होने के बाद अगर Periods आ जाएं तो क्या प्रेगनेंसी होगी? क्या आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करना चाहिए? आपको क्या वेट करना चाहिए कि हो सकता है कि आपने गर्भ धारण कर लिया हो? ऐसे कन्फ्यूज़न भरे क्वेश्चन आप लोगों के होते हैं और हमारा काम है आपके कन्फ्यूज़न को क्लियर करना। तो चलिए आज के इस वीडियो में ऐसा ही एक और कन्फ्यूज़न क्लियर करते हैं कि अगर आपकी implantation bleeding हुई है, आपको pregnancy symptoms दिख रहे थे, उसके बाद आपके Periods आ गए हैं, अब आपके मन में डाउट है कि क्या हम pregnant हो सकते हैं, टेन परसेंट भी अगर आपके मन में ये डाउट है कि क्या हम pregnant हो सकते हैं या Bleeding जो पीरियड जैसी आती थी इस बार वैसी नहीं आई है, उससे थोड़ी सी कम ही आई है, तो क्या कोई चांस है प्रेगनेंसी का? टेस्ट करके देखना चाहिए, वेट करना चाहिए या फिर भूल जाना चाहिए कि नहीं Periods ही होंगे, हम pregnant नहीं हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में ऐसी खास टॉपिक पर बात करते हैं। ऐसा कोई भी कंफ्यूजन अगर आपके मन में है तो वो आज के इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वीडियो तो प्लीज़ चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त प्रतिभा और बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने channel best care of pregnancy में। Implantation bleeding जो है वो एक प्रेगनेंसी का सिम्टम होता है जो कि आपकी पीरियड डेट से अक्सर नाइन्टी परसेंट केसेस में पीरियड डेट से पहले ही आता है, चार से पाँच दिन पहले, या फिर काफ़ी सारे व्यूअर्स ने कमेंट करके बताया कि उनका आठ नौ दिन पहले भी उनकी पीरियड डेट से उनकी implantation bleeding हुई है। तो ये तो जाहिर है कि ये एक implantation bleeding होना एक pregnancy symptom ही होता है, सबको नहीं होता है, इसलिए इस इस चीज़ में कंफ्यूज मत होइएगा कि ये क्या सबको होता है तो सबको नहीं होता, सिर्फ चालीस परसेंट महिलाओं में ही होता है, बाकी में implantation bleeding नहीं होती है। कि होती किस तरह की है तो ब्राउन स्पॉट्स हो सकते हैं, ब्लैक स्पॉट्स हो सकते हैं, डार्क ब्राउन मतलब चॉकलेट कलर के भी स्पॉट्स हो सकते हैं। अब अगर आपको जो स्पॉटिंग हुई है, जैसे कि मान लेते हैं कि अगर आपको implantation bleeding हुई है, आप समय पहले कंफ्यूजन क्लियर कर लीजिएगा कि आप क्लियर हैं कि आपको implantation bleeding ही हुई थी, आपको डार्क कलर के स्पॉट्स आए थे, जो स्पॉटिंग आई थी बहुत कम कम थी, आपको पैड्स की नीड उस समय भी नहीं पड़ रही थी जब आपको implantation bleeding हुई थी, और या तो ब्लैक कलर के स्पॉट्स हो सकते हैं या तो डार्क ब्राउन कलर के हो सकते हैं। रेड कलर का उसमें कुछ भी नहीं था, कोई स्पॉटिंग नहीं थी और वो सिर्फ स्पॉट ही थे, वो Bleeding नहीं थी, मतलब कि वो फ्लो में नहीं था। अगर आप इतना क्लियर हैं और वो शुरुआत में दो तीन दिन ऐसे ही चली थी, साथ ही आपको प्रेगनेंसी के सिम्टम्स दिख रहे थे, तो यहाँ पर तक चांसेस होते हैं कि आपकी implantation bleeding है कि अगर सिम्टम्स भी दिख रहे हैं और आपको जो स्पॉटिंग हो रही है वो बिल्कुल implantation spoting के जैसी ही है। उसके बाद आप प्रेगनेंसी टेस्ट करके देख सकते हैं। अगर ये आपके पीरियड डेट से पहले आई है, चार से पाँच दिन पहले आई है, तो डेट मिस हो जाने के तीन दिन बाद आप टेस्ट कर सकते हो। ओवरऑल आप चेक कर लीजिए कि डेट से पहले आई है और डेट मिस हो जाने तक ओवरऑल मिला के छः से सात दिन हो जाए तो आप टेस्ट करके देख सकते हैं।
अब बात करते हैं उन लोगों की जिनकी पहले स्पॉटिंग हुई दो तीन दिन, फिर उसके बाद अचानक से उनकी ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई। तो ऐसे केस में अगर आपकी स्पॉटिंग हुई थी, फिर ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई, अगर ब्लीडिंग रेड कलर की हो रही थी आपकी, जैसे कि Periods का कलर होता है, फ्लो के साथ हो रही थी, उसमें आपको पैड्स की नीड पड़ रही थी, तो फिर ये आपके Periods हैं, implantation Bleeding नहीं। ऐसा आपके साथ होता है कि पहले रुक रुक के स्पॉटिंग हुई, आपने समझा implantation Bleeding है, फिर हैवी Periods आ गए। ये कई बार ऐसा होता है कि बॉडी में जो प्रॉपर हार्मोन्स होने चाहिए प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए, उतने बन नहीं पाए, उतने प्रोड्यूस नहीं हो पाए, इस वजह से आपकी प्रेगनेंसी जो है वो कंसीव हो नहीं पाई। हार्मोन्स बन रहे थे इसलिए आपको सिम्टम्स भी आ रहे थे प्रेगनेंसी, जैसे आपको लग रहा था कि आपने कंसीव कर लिया, लेकिन वो जितने हार्मोन्स की ज़रूरत थी बॉडी में प्रोड्यूस होना चाहिए था जिस लेवल का, उतना नहीं हुआ, इसकी वजह से आपके Periods आ गए और आपका इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल नहीं हो पाया। तो अगर आपकी स्पॉटिंग हुई शुरुआत में कुछ और उसके बाद आपकी ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई तो ये Periods हैं। तीसरे वो लोग आते हैं जिनकी पीरियड की स्टार्टिंग ही स्पॉटिंग के साथ होती है, मतलब शुरू में एक दो दिन उनके Periods इस तरह से आते हैं कि वो स्पॉट्स की तरह आते हैं, थोड़े बहुत आते हैं, फिर तीसरे चौथे दिन से उनके Periods में फ़्लो स्टार्ट होता है। अगर आपके Periods आते ही इसी तरह से हैं तो इसमें प्रेगनेंसी का कोई चांस नहीं है, ना ही ये implantation Bleeding होती है। अब अगर स्पॉटिंग हुई, आपको सिम्टम्स भी दिखे, उसके बाद हैवी ब्लीडिंग आ गई, अब आप कंफ्यूज हैं कि क्या हम pregnant हो सकते हैं, तो जब आपकी ब्लीडिंग स्टॉप हो जाए, जब पूरी तरह से रुक जाए, तो उसके बाद आप एक बार प्रेगनेंसी टेस्ट करके देख सकते हैं। क्योंकि कुछ टेन परसेंट लोग ऐसे भी होते हैं जिनका यूट्रस बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं होता है, कमज़ोर होता है, तो उनकी प्रेगनेंसी में ब्लीडिंग होती है। शुरुआती तीन महीने तो कुछ लोगों को बहुत ही ब्लीडिंग होती है। तो एक बार कंफ्यूजन क्लियर करने के लिए, इंश्योर होने के लिए ज़रूरी है कि आप चेक करके देख लें जब आपकी ब्लीडिंग स्टॉप हो जाए तो। लेकिन अगर ब्लीडिंग रेड कलर की थी, फ्लो के साथ थी, तो फिर वो implantation Bleeding नहीं हो सकती है, ना ही वो प्रेगनेंसी हो सकती है। लेकिन फिर भी आप अपने मन में कोई डाउट ना रखें, इसके लिए जब भी आप ब्लीडिंग आपकी स्टार्ट हो जाए उसके बाद आप एक बार प्रेगनेंसी टेस्ट ज़रूर करें। तो I hope कि आपका कन्फ्यूज़न क्लियर हो गया होगा और जो अभी तक आपके मन में हलचल चल रही थी उसका जवाब आपको मिल गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सबस्क्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नए खास वीडियो में किसी नई और बेहतर जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और Best Care Of Pregnancy देखते रहिए। Bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy. नमस्कार।